Hello guys and welcome to my YouTube channel. दोस्तों, आप में से बहुत सारे कैंडिडेट का यह सवाल है कि सर डीआरडीओ का एग्ज़ाम कब से होगा, और बहुत सारे कैंडिडेट को तो यह भी नहीं पता होगा कि उन्होंने DRDO MTS के एग्ज़ाम के लिए ऑनलाइन आवेदन कब किए थे। तो यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहूँगा कि लगभग में दो साल हो गए, यानी कि वर्ष 2019 में इसके लिए ऑनलाइन आवेदन लिया गया था, लेकिन लगभग में दो साल हो गए, लेकिन इसके एग्ज़ाम का अब तक अता पता नहीं है कि कब से होगा। और बहुत सारे कैंडिडेट ने तो इसके एग्ज़ाम का प्रिपरेशन भी छोड़ दिया है। और बहुत सारे कैंडिडेट का कहना यह है कि क्या DRDO MTS का एग्ज़ाम रद्द हो जाएगा, यानी कि भर्ती प्रक्रिया रद्द हो जाएगी। तो ऐसा नहीं है कि आपका यहाँ पर भर्ती प्रक्रिया रद्द हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कई लाख कैंडिडेट ने फॉर्म को ऑनलाइन कर रखा है। और क्योंकि आपको पता ही होगा कि दसवीं बेस का यह एग्ज़ाम था और जिसके लिए बहुत सारे कैंडिडेट ने ऑनलाइन आवेदन कर रखा है और जिसकी वजह से आपका यह भर्ती प्रक्रिया नहीं रद्द होगी। और अगर आपने इसका ऑनलाइन आवेदन किया है तो आप इसका प्रिपरेशन करते रहें, क्योंकि इसका एग्ज़ाम हो सकता है, जल्दी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, देखते हैं कि आपका एग्ज़ाम डीआरडीओ का कब से हो सकता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहूँगा, यानी कि आप आपसे यह बता देना चाहूँगा कि अगर मान लीजिए कि कहीं भी अगर कोई स्कूल है या कहीं कॉलेज है, तो यहाँ पर अगर 100-200 कैंडिडेट इकट्ठा हो रहे हैं या पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर यानी कि इनके लाइफ का सवाल है कि ये पढ़ रहे हैं या एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो यहाँ पर आपका कोरोना हो सकता है, बहुत ज़्यादा कोरोना इन्हें फैल सकता है, यानी कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से कोरोना इन्हें संक्रमित कर सकता है। लेकिन जो इस समय चुनाव की रैलियां हो रही हैं, जैसे कि वेस्ट बंगाल या कहीं भी, तो वहाँ पर कोरोना नहीं फैल सकता, क्योंकि वहाँ पर लगभग में 2 लाख या 1 लाख से अधिक लोगों को इकट्ठा होना होता है रैलियों में। और आपने न्यूज़ में देखा ही होगा कि इतने लोग इकट्ठा हुए थे, तो वहाँ पर कोरोना का कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ रहा है। लेकिन अगर आपका एग्ज़ाम हो जाएगा या आप यहाँ पर स्कूल में जाएंगे या कोई भी मान लीजिए अगर 100 बच्चे स्कूल में जा रहे हैं और वहाँ पर अगर पढ़ रहे हैं तो इनके भविष्य का सवाल है, लेकिन यहाँ पर इन्हें कोरोना बहुत ही तेज़ी से संक्रमित कर सकता है, यानी कि संक्रमण कर सकता है। लेकिन जो रैलियाँ हो रही हैं, चुनावी रैलियाँ, उनमें 2 लाख या, या पचास हज़ार या जो भी लोग इकट्ठा हो रहे हैं उन्हें कोरोना नहीं हो सकता है। ऐसा क्या लॉजिक है तो आपको पता ही होगा और इस पर मैं ज़्यादा कुछ बात नहीं करना चाहता हूँ। तो फ्रेंड्स, आपका डीआरडीओ के लिए जो भर्ती ऑनलाइन ऑनलाइन आवेदन किए गए थे वर्ष 2019 में किए गए थे और आपको लगभग में दो साल हो गए, लेकिन अब तक कोई अता पता नहीं है। और बहुत सारे लोग ये कह रहे थे कि लगभग में मई के मिड में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा, लेकिन इसके बारे में कोई भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया कि आपका मई में इसका एग्ज़ाम हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम सबसे पहले देखते हैं कि यह डीआरडीओ का वेबसाइट है और यहाँ पर कोई भी ऐसा ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया था कि जिसमें बताया गया हो कि आपका मई के मिड में एग्ज़ाम है या कभी भी एग्ज़ाम है, तो ऐसा कुछ नहीं आया है। और फ्रेंड्स, यहाँ पर यानी कि बहुत सारे लोगों ने यानी कि एम डीआरडीओ में काम करते हुए कुछ लोगों से अगर बात किए थे और वहाँ से बताया गया था कि मई के मिड में हो सकता है, लेकिन वह कोई कंफर्मेशन नहीं था। लेकिन जो आपका एग्ज़ाम है अभी तक इसके लिए कोई भी नोटिफिकेशन नहीं जारी किया गया है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो अगर आपका एग्ज़ाम मई में होने वाला था तो अभी जो आपका यहाँ पर कोरोना का जो केसेस आ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा आ रहे हैं एज कंपेयर टू 2020। तो यहाँ पर इस हिसाब से अगर देखा जाए तो आपका मई में तो एग्ज़ाम होने का कोई भी सवाल नहीं है, क्योंकि अगर आप देख लें तो रेलवे एनटीपीसी का जो एग्ज़ाम होना है सेवन्थ फेज का, यह भी पोस्टपोन होगा या डिले होगा due to reason of corona. तो इस हिसाब से आपका रेलवे एनटीपीसी या बहुत सारे एग्ज़ाम है जो पोस्टपोन हो रहे हैं, तो इस हिसाब से आपको बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पर लग सकता है डीआरडीओ के एग्ज़ाम के लिए भी। तो देखते हैं कि आपका एग्ज़ाम डीआरडीओ का कब से हो सकता है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं है, लेकिन आपका जो डीआरडीओ का एग्ज़ाम है यह लगभग में जुलाई में होने का संभावना है। यानी कि अगर कोविड नाइन्टीन यानी कि कोविड पर थोड़ा सा भी अगर इस पर दबाव नहीं रहा, यानी कि कोविड में हालात यानी कि कोरोना का जो संक्रमण है इसके अगर जो मरीज हैं यानी कि इसके जो पेशेंट अगर कम आने लगेंगे तो यहाँ पर चांसेस है कि आपका एग्ज़ाम हो स, हो जाए, यानी कि जल्दी हो जाए। लेकिन अगर इस पर कंट्रोल नहीं हुआ तो आपका एग्ज़ाम जो है वह पोस्टपोन होता रहेगा। तो यहाँ पर चांसेस है कि आपका एग्ज़ाम जुलाई के लास्ट में या जुलाई के मिड में होने का संभावना है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि हमारी आगे आने वाली एजुकेशनल इन्फॉर्मेशनल वीडियो आप तक पहुंचती रहे। Thanks for watching. मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। और फ्रेंड्स, आपका क्या ख्याल है DRDO MTS के एग्ज़ाम के बारे में और चुनावी रैलियों के बारे में, प्लीज़ हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ। Bye bye.